लोकतंत्र। आज के लेक्चर के अंदर हम देखेंगे लोकतंत्र, उसके प्रकार, उसका अर्थ, इन सब के बारे में हम अध्ययन करेंगे। इससे पहले थोड़ा हम पढ़ेंगे इस क्षेत्र के अंदर, थोड़ी व्यवहारिक समझ पैदा करने का प्रयास करेंगे ताकि हम क्या करें, लोकतंत्र के बारे में जान सके। अब देखो, लोकतंत्र यानी एक क्या होता है, एक शासन व्यवस्था है, है ना। तो इन विभिन्न प्रकार के जो तंत्र हैं उन तंत्रों के बारे में हम देख लेते हैं, जो क्या करते हैं, किसी भी जो राज्य की क्या होती है, शासन व्यवस्था होती है। तो उस शासन व्यवस्था को समझने के लिए हम देखेंगे पहले राज्य क्या है, फिर देखेंगे अलग-अलग जो शासन है उन शासन के प्रकार देखेंगे। तो देखो, किसी भी राज्य के लिए जरूरी है उसके कितने तत्व होने चाहिए। किसी भी राज्य के लिए चार तत्व होते हैं। उन चार तत्वों को हमें देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसमें से पहला तत्व है कि राज्य उसे कहेंगे जिसका क्या होगा, निश्चित भूभाग होगा। जिसका क्या होगा, निश्चित भूभाग होगा, उसे हम क्या कहेंगे, राज्य कहेंगे। आज हम देखते हैं जिन को हम देश के नाम से जानते हैं, जैसे भारत है, अफगानिस्तान है या अमेरिका है, इन्हें वास्तव में राजनीतिक जो परिप्रेक्ष्य है उसके अंदर क्या कहा जाता है, राज्य ही कहा जाता है। उस राज्य का पहला महत्वपूर्ण जो तत्व है वो निश्चित भूभाग होना चाहिए। यानी राज्य क्या होना चाहिए, राज्य कोई अदर हवा में तो नहीं हो सकता, तो राज्य के लिए क्या होना चाहिए, एक निश्चित भूभाग होना चाहिए, जमीन होनी चाहिए। जैसे भारत है तो भारत का जो राज्य है, है ना, उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक, है ना, पूर्व में जो अरुणाचल प्रदेश से लगाकर जो पश्चिम में गुजरात तक, तो ये ऐसे ही क्या होना चाहिए कि निश्चित भूभाग होना चाहिए। ऐसे ही वर्तमान में हर राज्यों का क्या एक निश्चित भूभाग है, जैसे अमेरिका है, रूस से आदि इन देशों का भी अपना क्या निश्चित भूभाग, तो उन्हें क्या कहेंगे, राज्य कहेंगे। दूसरा इनका तत्व क्या है, जनसंख्या, है ना, यानी मानवीय संसाधन। अब देखो राज्य के होगा तो राज्य के निश्चित भूभाग होगा, तो भूभाग के आधार पर नहीं उसमें निवास करेंगे, आखिर शासन चलेगा किसके ऊपर, है, तो उसमें क्या होनी चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए, उसमें लोग रहने चाहिए, मानव संसाधन होना चाहिए, तो उन्हें ये दूसरा तत्व हो गया। तीसरा तत्व इसका हम जो देखेंगे वो तत्व है इसका क्या है, सरकार है। यानी राज्य क्या होता है, राज्य एक अमूर्त संस्था है या अमूर्त कह सकते हैं। राज्य को मूर्त रूप में लाने का काम कौन करती है, ये सरकार करती है। तो राज्य को जो चलाती है सरकार, वही क्या है, राज्य का मूर्त रूप है। बाकी राज्य एक अमूर्त संस्था है। कैसे, जैसे हम कह सकते हैं राज्य को अगर हम मूर्त कौन सा होगा जिससे हम अपनी आंखों से क्या कर सके, देख सकें, छू सके, तो ऐसा क्या राज्य होगा, नहीं होगा ना। तो ऐसा कौन होगा, सरकार होगी। अगला जो चौथा इसका मुख्य तत्व है वो है संप्रभुता।
संप्रभुता का मतलब होता है कोई भी राज्य जो अपने आंतरिक और बाहरी रूप से क्या हो, स्वतंत्र हो, वो अपनी नीतियों का क्या करे, स्वतंत्र रूप से निर्धारण करे। न तो आंतरिक रूप से वो किसी के दबाव में हो, नहीं बाहरी रूप से किसी की क्या हो, दबाव में हो, वो अपनी नीतियों का क्या करे, स्वतंत्रतापूर्ण तरीके से क्या हो, संचालन करे, उसे ही क्या कहते हैं, संप्रभुता, है ना। जैसे आज भारत देखते हैं, भारत विश्व के अंदर किसी भी देश के अधीन नहीं है। भारत अपनी जो विदेश नीति है और आंतरिक नीति उसका क्या करता है, स्वतंत्रतापूर्ण निर्धारण करता। तो ऐसे ही ये राज्यों के मुख्य हो गए चार तत्व, जिसमें से तीसरा तत्व हमने देखा सरकार, जो क्या करता है, राज्य को मूर्त रूप देता है। अब सरकार चलाने के लिए क्या होते हैं, अलग-अलग तंत्र होते हैं जो क्या करते हैं, सरकार को संचालित करते हैं। उसमें से कौन से हैं, प्रारंभ में हम प्राचीन समय से हम देखते हैं तो उसमें क्या होता है, एक तंत्र आता है जिसका नाम है राजतंत्र, है ना। प्राचीन जब हमने पाठ पहला के अंदर देखा था, जनपदों के अंदर आता, जिसमें क्या होता, शासन का मुख्य राजा होता और यहाँ वंशानुगत शासन व्यवस्था होती थी, यानी राजा के बाद उसका बेटा ही क्या बनेगा, शासक बनेगा, है ना। तो इस तरीके की क्या थी, वंशानुगत शासन व्यवस्था थी, उसे राजतंत्र कहेंगे। इसके अलावा उनमें हमने एक देखा था गणतंत्र, है ना। तो गणतंत्र के अंदर क्या था, हालांकि जो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम गणतंत्र देखते उससे बहुत अलग था, उसमें कोई निर्वाचित नहीं होता था और जो मताधिकार देने का भी वो क्या था, वो भाग बहुत ही निश्चित कम था। तो ये विभिन्न प्रकार के जो गणों के मुख्य यानी कुलीन प्रमुख ही हुआ करते थे, जो अपने में से किसी को शासन करने के लिए उसका क्या करते थे, चुनाव किया करते थे। तो इसके बाद में एक और शब्द जो आया था वो था अधिनायक तंत्र, जिसमें क्या हो, या तो एक व्यक्ति या एक कुछ व्यक्तियों का जो समूह वो ही मुख्य हो, वो क्या करवाए, अपने उनके आदेश, उनकी इच्छाएं क्या होती है, कानून होती है। जैसे हिटलर थे, मुसोलिनी थे, है ना। तो ऐसे विश्व के अंदर उन्होंने क्या किया था, अधिनायक तंत्र को क्या किया था, स्थापित किया था। वर्तमान में जैसे उत्तरी कोरिया के अंदर ऐसे ही शासन व्यवस्था क्या है, प्रचलन के अंदर है। और अगला जो हम देखते हैं वो कौन सा है, वो है लोकतंत्र, जो हम देखेंगे जिसमें जनता का क्या हो, शासन हो, तंत्र क्या शासन, जिसे हम लोकतंत्र को अन्य नाम से प्रजातंत्र भी कहते हैं या फिर इसे जनतंत्र के नाम से भी जानते हैं। हालांकि इस लोकतंत्र की विशिष्ट जो परिभाषा है उसके अंदर आगे देखेंगे तो हम इसके बारे में और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से क्या कर पाएंगे, समझ पाएंगे। तो नमस्कार विद्यार्थियों, मैं हूं अशोक कुमार और आपका मेरे चैनल kabir classes 58 में स्वागत है। वीडियो को लाइक करें और लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब करते हैं प्रारंभ। तो सबसे पहले हम जो देखेंगे वो देखेंगे लोकतंत्र का अर्थ देखेंगे। लोकतंत्र का अर्थ एवं विभिन्न प्रकार, इनको समझने का हम प्रयास करेंगे। आखिर ये है क्या?
तो देखो, जो लोकतंत्र जो शब्द है वो शब्द एक अंग्रेजी भाषा का एक शब्द है डेमोक्रेसी, इससे मिलकर के बना है। ये शब्द आपके सामने डेमोक्रेसी, जिसका हिंदी अनुवाद होता है क्या, लोकतंत्र होता है, यानी जनता का शासन, या जनतंत्र भी जनता होती है, प्रजातंत्र भी जनता, यानी वही तीनों का एक ही अर्थ, यानी समानार्थी शब्द है। ये अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी ग्रीक भाषा से ध्यान रखना। इस पाठ में जो प्रश्न आएंगे वो आपका एक प्रश्न आएगा एक नंबर का और एक प्रश्न आएंगे चार नंबर का, यानी कुल ये पांच अंक का पाठ है, तो उसके हिसाब से ध्यान देना। जो अर्थ वाला बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक नंबर का इस प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है। तो जो लोकतंत्र वो क्या है, मुख्य रूप से इसको कहते हैं हम डेमोक्रेसी। तो जो डेमोक्रेसी है वो क्या है, ग्रीक भाषा के शब्द है और ये ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना, यानी डेमोक्रेसी शब्द तो क्या है, अंग्रेजी भाषा का शब्द, लेकिन ये अंग्रेजी भाषा का डेमोक्रेसी ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना, जिसका एक नाम है डेमोस और दूसरा शब्द है क्रेटिया, यानी इन दोनों के क्या है, संयोग से मिलकर के ये बना है। अब इसमें देख लेते हैं अलग अलग प्रकार क्या है, जिसमें डेमोस का मूल तो अर्थ था भीड़, है ना। प्रारंभ के अंदर क्या था, जब लोकतंत्र के अंदर तो क्या होता था, बहुत सारे लोग इकट्ठा होकर के ही शासन को चलाया करते थे। मुख्य रूप से ये प्राचीन समय में यूनान के अंदर जो प्रत्यक्ष लोकतंत्र था, जिसमें जनता प्रत्यक्ष रूप से क्या करती थी, भाग लेकर के शासन सत्ता को क्या करती थी, संचालित करती थी, सारे जो नीति निर्णय लिया करती थी। इसी कारण इसे प्रारंभ में क्या कहने लगे, डेमोस, यानी जिसका मतलब भीड़ हो गया था। किंतु आधुनिक काल में इसका अर्थ जनता से लिया जाता है, यानी वर्तमान के अंदर जो डेमोस शब्द का अर्थ है जनता, और क्रेटिया का अर्थ होता है शक्ति, तो इसे हम कह सकते हैं जनता की शक्ति, है ना। तो इस प्रकार जो शब्दार्थ की दृष्टि से डेमोक्रेसी का जो अर्थ है वो है जनता की शक्ति। लेकिन हम यहाँ जानते हैं कि इसका वास्तविक विस्तृत अर्थ हम देख लेते हैं, तो यानी डेमोक्रेसी का अर्थ हुआ जनता की शक्ति पर आधारित शासन तंत्र, यानी जो प्रजातंत्र या लोकतंत्र उससे कहेंगे, जो जनता की आधार शक्ति पर आधारित जो शासन तंत्र है उसे ही हम प्रजातंत्र, जनतंत्र या लोकतंत्र नाम से जानेंगे। इसमें तीन अंत संबंधित अर्थ भी निहित है। वो अर्थ कौन-कौन से हम देख लेते हैं कि इसमें से कौन से तीन अर्थ हैं। तो इसमें पहला ये निर्णय लेने की क्या है, एक विधि है, है ना। लोकतंत्र क्या है, निर्णय लेने की एक विधि। विधि यानी क्या होता है, कानून होता है। तो वैसे निर्णय लेने की जो अंतिम कानूनी यानी अंतिम जो शक्ति है, वो शक्ति किसके पास में, जनता के पास में। और जनता क्या करती है, या तो खुद भाग लेती है, अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से क्या करती है, शासन चलाती है। और ऐसा ही शासन लोकतंत्र कहलाता है, जिसमें या तो जनता खुद उसको चलाए या अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से चलाए। तो इस माध्यम से ये क्या हो गया, लोकतंत्र एक विधि है। दूसरा, ये निर्णय लेने के सिद्धांतों का एक समूह है। क्या है लोकतंत्र, क्या है, इसमें एक समूह है, क्योंकि इसमें बहुत सारे जो जनता या तो मिलकर या अपने प्रतिनिधियों के समूह के माध्यम से क्या करती है, जो सारे निर्णयों का क्या करती है, क्रियान्वयन करती है, यानी सारे निर्णय लेती है और निर्णयों का क्रियान्वयन करने की सब शक्ति किसके अंदर है, एक समूह के अंदर है। तो इसी कारण हम लोकतंत्र को कह देते हैं निर्णय लेने के सिद्धांतों का क्या है, एक समूह है, क्योंकि सबके अपने अलग अलग सिद्धांत होते हैं। अगला देखेंगे, ये आदर्शात्मक मूल्यों से संबंधित क्या है, अवधारणा यानी कॉन्सेप्ट है, कैसे आदर्श मूल्यों से संबंधित है ना। तो यहाँ भी ध्यान रखना कि लोकतंत्र जो जनता के लिए है, जिसे अपने आगे हम वैसे देख लेंगे। एक व्यक्ति थे अब्राहम लिंकन, जो अमेरिका के भूतपूर्व राष्ट्रपति भी रहे, उन्होंने इसके लिए कहा था जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा, है ना। हम समझ लेते हैं जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा किया गया शासन या चलाया गया शासन, उसे ही हम क्या कहेंगे, प्रजातंत्र कहेंगे। तो इसमें क्या होगा, आदर्शात्मक यानी जनता के हित को ही सामने रखा जाता है। अगला देखेंगे, आधुनिक काल में लोकतंत्र को केवल शासन का एक रूप ही माना जाता है। कैसा रूप माना जाता है, शासन का एक रूप ही माना जाता है, जिसमें कुछ विशेषता देखेंगे। एक व्यक्तित्व है ब्रंस। ब्रंस के अनुसार क्या कहते हैं, लोकतंत्र एक ऐसा शब्द है जिसके क्या होते हैं, अनेक अर्थ हैं, है ना। ये लोकतंत्र क्या, इसके साथ भावनात्मक अर्थ भी जुड़ा हुआ है। लोकतंत्र के शब्द जो वास्तविक अर्थ को समझने के लिए जरूरी है कि हम उनके विभिन्न रूपों से जुड़ी हुई क्या है अवधारणाओं से परिचित हो। अब इन्हीं अवधारणाओं को हम समझेंगे। यानी इन्होंने तो बर्न्स ने इसको कह दिया कि हमारी भावनाओं से भी जुड़ा है और बिल्कुल है भी सही। लोकतंत्र की अभिव्यक्ति जनता की क्या होती है, भावनाओं से ही होती है, यानी लोक से ही मिलकर लोगों की भावनाएं इससे जुड़ी होती है। तो इस तरीके से इसका अर्थ भी बड़ा ही भावनात्मक है। तो पार्ट संख्या इसका हम क्या देखेंगे, बी देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे लोकतंत्र के विभिन्न रूप के बारे में। तो हम जैसा कि देखते हैं कि लोकतंत्र के अलग अलग रूप है, इन रूपों को मुख्य रूप से हम चार भागों में बांटेंगे और इन चार भागों का ही हम क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। आधुनिक काल में लोकतंत्र के प्रमुख रूपों और उनसे संबंधित अवधारणाओं को निम्नलिखित रूपों में स्वीकार किया जाता। एक तो उसमें कौन सा है, राजनीतिक लोकतंत्र है, इनको आगे हम पूरा क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे अभी। दूसरा है सामाजिक लोकतंत्र, अगला जो इसमें है वो है आर्थिक लोकतंत्र और नैतिक लोकतंत्र। तो ये चार जो लोकतंत्र के जो प्रकार, इनके बारे में हम इन अवधारणाओं के बारे में क्या करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। तो पहला हम देखेंगे राजनीतिक लोकतंत्र क्या है। तो राजनीतिक लोकतंत्र को अतीत में व्यक्तिवादी लोकतंत्र कहा जाता है। कैसा कहा जाता है? व्यक्तिवादी, क्योंकि इस राजनीतिक लोकतंत्र के अंदर कौन भाग लेता है? व्यक्ति भाग लेते हैं, तो इसी कारण इसको क्या कहा जाता है? ये व्यक्तियों पर ज़्यादा ध्यान देता है यानी व्यक्तिवाद पर ज़्यादा बल देता है, इसी कारण इसे व्यक्तिवादी लोकतंत्र कहा गया। किंतु आधुनिक युग में इसे उदारवादी लोकतंत्र के नाम से जाना जाता है, क्योंकि वर्तमान में ये किसी का पक्ष नहीं लेता है ना, तो सबके प्रति क्या रखता है? ये समान भाव रखता है, इसी के कारण इसको उदारवादी लोकतंत्र कहा गया। यानी अब व्यक्ति पर ही सिर्फ ये महत्व नहीं देता, ये उसके जो लोकतंत्र के जो सभी पक्ष है उनको महत्व देता है। तो इसी कारण आजकल हम राजनीतिक जो लोकतंत्र है उनको उदारवादी लोकतंत्र भी हम कहते हैं। जैसे आज वर्तमान समय में देख लेते हैं लोकतंत्र केवल व्यक्तियों के बारे में नहीं, अन्य भी पशु पक्षियों आदि सब के बारे में क्या करता है, पर्यावरण के बारे में सबके प्रति ये क्या देता है, ध्यान रखता है। इसी कारण इस लोकतंत्र को हम उदारवादी लोकतंत्र के नाम से जानेंगे। आधुनिक युग यानी आधुनिक यानी जो वर्तमान समय चल रहा है, इस युग में राजनीतिक लोकतंत्र की उत्पत्ति पश्चिमी देशों से हुई है, तो अतः कभी-कभी इसको पश्चिमी लोकतंत्र भी कहा जाता है। क्योंकि हालांकि हम देखते हैं कि इस लोकतंत्र का जो विशेष है तो प्राचीन समय से ही हम देखते हैं तो ऐसा कोई प्रचलन में रहा ही नहीं है। एक हम जैसे देखते हैं अभी जो महाजनपद काल के अंदर भारत के परिप्रेक्ष्य में, तो उसमें दो व्यवस्थाएं होती है, एक तो राजतंत्र और एक गणतंत्र होता है। हालांकि गणतंत्र में थोड़ी बहुत ऐसी व्यवस्थाएं होती है, लेकिन उतने उससे हम लोकतंत्र नहीं कह सकते। और ऐसा ही हम देखते हैं प्राचीन जो यूनान के जो नगर राज्य थे, उस नगर राज्यों के अंदर पहली बार लोकतंत्र जो देखने को मिला था। लेकिन इसका व्यवहारिक रूप से प्रयोग पश्चिमी देशों के अंदर हुआ, जिन्हें हम यूरोपीय देश कहते हैं, और इसकी जो शुरुआत है वो धीरे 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 हुई थी। जैसे हम देखें 1776 के अंदर अमेरिका जो आज़ादी की घोषणा के बाद अमेरिका के अंदर लोकतंत्र की स्थापना की क्या हुई थी, घोषणा हुई थी। इसके बाद जो यूरोप के अन्य देश है उनमें चाहे वो इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, प्रारंभ में इसमें क्या हुआ था, ये व्यवस्था विकसित हुई थी। इस व्यवस्था के इस पश्चिमी देशों में विकास के कारण तो इसको क्या कहने लगे, पश्चिमी लोकतंत्र के नाम से जाने गए, है ना। क्योंकि प्रारंभ क्या होती है, इनकी उत्पत्ति इन्हीं देशों से हुई थी और आज लोकतंत्र की उत्पत्ति विशेषकर हम अमेरिका से ही मानते हैं। जबकि मार्क्सवादियों ने इसे पूंजीवादी लोकतंत्र कहना पसंद किया था। क्यों? क्योंकि राजनीति के अंदर वही लोग आगे बढ़ पाते हैं जो क्या होते हैं, पूंजीपति होते हैं, यानी जिनके पास में अच्छा खासा पैसा होता है वही इस पर आगे बढ़ पाते हैं। जो धनवान लोग होते हैं या कह सकते हैं साधन संपन्न लोग होते हैं वही राजनीति में आगे बढ़ते हैं, क्योंकि राजनीति बहुत ही खर्चीली चीज़ है। हम देखते हैं कि चुनावों के समय कितना लोग जो प्रत्याशी होते हैं वो कितना खर्च कर लेते हैं, और उसके बाद में जो मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनता है उसे भी बड़ा खर्च। तो इसी कारण क्या कहते हैं इसको पूंजीवादी लोगों का शासन कह सकते हैं। तो इसे जनता का लोकतंत्र नहीं कहकर ये एक और शब्द कहते हैं कि ये पूंजीवादी लोकतंत्र है।
उदारवादी विचारकों ने समस्त राजनीतिक लोकतंत्र को क्या किया था? दो रूपों में बांटा। कैसे? एक तो राज्य के एक प्रकार के रूप में लोकतंत्र है ना, एक ऐसा लोकतंत्र जो राज्य का एक प्रकार होता है, और दूसरा ऐसा लोकतंत्र जो किसका प्रकार होता है? शासन के प्रकार के रूप में लोकतंत्र होता है। राज्य के एक प्रकार के रूप में लोकतंत्र का अर्थ है लोकतांत्रिक राज्य या डेमोक्रेटिक स्टेट से है। लोकतांत्रिक राज्य की अवधारणा के अनुसार प्रभुसत्ता का निवास किसमें होता है? जनता के अंदर होता है, यानी जो अंतिम प्रभुसत्ता है वो क्या होती है? जनता होती है। इसलिए जनता की सरकार के निर्माण और उसके नियंत्रण और उसको पद, पदच्युत यानी जो पद से हटाने की जो पूर्ण और अंतिम शक्ति किसे प्राप्त होती है? जनता को ही होती है, है ना। तो ये आप समझ गए मतलब। अब जो अगला पढ़ेंगे, जो शासन के प्रकार के रूप में जो क्या था लोकतंत्र का अर्थ, पहला तो था राज्य के प्रकार के रूप में, मतलब जो राज्य की जो सरकार है उसको हटाने का, उसको बनाने का, उस पर नियंत्रण यानी कंट्रोल रखने का और उसको हटाने का अधिकार किसको है? वो है जनता को। शासन के एक प्रकार के रूप में लोकतंत्र का अर्थ है लोकतांत्रिक शासन से, यानी जनता क्या चलाए, शासन को खुद चलाए। वास्तव में लोकतांत्रिक शासन की अवधारणा लोकतांत्रिक राज्य की अवधारणा के सैद्धांतिक पक्ष का ही विकसित और व्यवहारिक रूप है, उसी से ही जुड़ी हुई है। ये उल्लेखनीय है कि राजनीतिक लोकतंत्र से संबंधित ये दोनों अवधारणाएं कानूनी प्रभुसत्ता पर राजनीतिक प्रभुसत्ता की क्या करती है, श्रेष्ठता को क्या करती है, स्वीकार करती है। संक्षेप में ये दोनों मानती है कि राजनीतिक प्रभुसत्ता द्वारा कानूनी प्रभुसत्ता पर क्या किया जाता है, नियंत्रण किया जाना चाहिए, है ना। तो ये ध्यान देना, क्योंकि राजनीतिक प्रभुसत्ता है वही क्या होती है, जनता की अभिव्यक्ति है, जनता उसी से जुड़ी हुई होती है, जनता अपने प्रतिनिधियों को ही राजनीति में भेजती है, तो इसी कारण उसका जो कानूनी प्रभुसत्ता है उस पर इसका क्या होना चाहिए, नियंत्रण होना चाहिए। अब देखते हैं राजनीतिक लोकतंत्र। तो राजनीतिक लोकतंत्र के एक अंग के रूप में लोकतांत्रिक शासन के क्या होते हैं, दो उपभेद होते हैं। एक तो हम देखेंगे प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र, यानी जिसके अंदर जनता क्या होगी, प्रत्यक्ष रूप से भाग लेगी, सीधी हम कह सकते हैं डायरेक्ट पार्टिसिपेट करेगी। और दूसरा अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र, इसमें क्या होती है, जनता भाग नहीं लेती है और इसमें जनता अपने चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से क्या करती है, शासन को संचालित करती है। जैसे देखते हैं कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र उन देशों में ही प्रासंगिक है जिन देशों में क्या होता है, जो देश छोटे हो जनसंख्या की दृष्टि से और भौगोलिक क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से जो देश छोटे हो उनमें प्रत्यक्ष प्रजातंत्र प्रारंभ जैसे यूनान के नगर राज्यों में था। वर्तमान के अंदर हम देखते हैं स्विट्जरलैंड जैसे छोटे देशों में ही ये सही तरीके से चल सकता है। अगर भारत की बात करें तो यहाँ जो ग्राम सभा है, ग्राम सभा क्या है, प्रत्यक्ष जो प्रजातंत्र उसी का ही क्या है, उदाहरण है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का ही उदाहरण है, जिसमें जनता मिलकर के ही क्या करती है, अपने विकास की योजनाएँ बनाती है और विभिन्न कार्यों को क्या करती है, निश्चित करती है। लेकिन अब देखते हैं अप्रत्यक्ष यानी जो इनडायरेक्ट रूप से यानी प्रतिनिधियों के रूप में, तो इसमें देखो भारत जैसे बड़े देश है, तो इन बड़े देशों में संपूर्ण देश की जो जनसंख्या उसको शामिल नहीं किया जा सकता है ना, क्योंकि न तो सारी जनसंख्या को एक जगह एकत्रित किया जा सकता है, न ही सबकी एक समय उपस्थिति हो सकती। तो ऐसे में क्या होता है, जब क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों ही ज़्यादा हो तो ऐसी स्थिति के अंदर जनता क्या करती है, अपने प्रतिनिधि चुनती है, है ना, आगे अपने क्या बनाती, प्रतिनिधि बनाती है, और वो प्रतिनिधि मिलकर के जनता की तरफ से क्या करते हैं, शासन को चलाते हैं। तो इसी कारण इसे अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र के नाम से क्या किया जाता है, जाना जाता है। और वर्तमान में भारत में इसी प्रकार का लोकतंत्र है, अप्रत्यक्ष या जिसे प्रतिनिधि लोकतंत्र कैसे, जो एमएलए एमपी होते हैं ये क्या होते हैं, इसका चुनाव जनता सीधे करती है, जो अपने मताधिकार का प्रयोग करके इनका जनता सीधे रूप से इनका चुनाव करती है और बाद में ये जनता की इच्छा के आधार पर ये क्या करते हैं, शासन को संचालित करते हैं। ये उल्लेखनीय है कि आधुनिक युग में प्रतिनिधि लोकतंत्र के भी क्या है, मुख्य रूप से दो रूप प्रचलित हैं। तो इसके जो दो पार्ट है उन पार्टों को देखेंगे, एक तो है संसदीय लोकतंत्र और दूसरा है अध्यक्षात्मक लोकतंत्र। इसको थोड़ा सा आपको डिटेल से समझाऊंगा कि संसदीय लोकतंत्र क्या है और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र क्या है। जहां देखो समझ की आवश्यकता हो कि उस पॉइंट को थोड़ा डिटेल से हम समझेंगे ताकि आगे आपका सारा जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए, कोई फिर उससे संबंधित क्या है शंका नहीं रहे। जैसे हमने जो राज्य के चार तत्व देखे थे उसमें से एक तत्व कौन सा था, सरकार था, है ना। तो देखो सरकार के अंदर क्या थी, है ना, व्यवहार के अंदर हम देखा तो ये सरकार चलाती कौन है, तो सरकार जो सरकार के हम अंग हैं उन अंगों को हम देख लेते हैं कि आखिर इसके अंग कौन कौन से हैं, है ना। तो इन अंगों बारे में हम देखेंगे। वैसे इसमें हम आगे जो अगले अध्याय के अंदर हम क्या करेंगे पूरा देखेंगे कि सरकार के बारे में कैसे निर्माण होता है सरकार का, सब देखेंगे। तो सरकार के कितने अंग होते हैं, तीन अंग होते हैं। सरकार के तीन अंग होते हैं। एक तो होती है व्यवस्थापिका, है ना, पहला अंग व्यवस्थापिका है। दूसरा इसका अंग है वो है कार्यपालिका है। फिर तीसरा जो इसका होता है वो क्या है, न्यायपालिका, है ना। ये तीन अंग होते हैं। अब देखो संसदीय जो लोकतंत्र होता है उसमें क्या होता है, ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं, कार्य करते हैं, है ना। दोनों एक दूसरे पर क्या होते हैं, निर्भर। एक दूसरे पर क्या, कार्यपालिका इसमें क्या होती है, व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है, उसके प्रति जिम्मेदार होती है। यानी कार्यपालिका तभी तक काम करती है जब तक क्या करती है, ये व्यवस्थापिका का इसके अंदर जो व्यवस्थापिका का इसके अंदर क्या है, विश्वास है, यानी अपना विश्वास मत ये व्यवस्थापिका में रखती है तब तो कार्यपालिका चलती है, नहीं तो नहीं चलती। जैसे हम भारत के उदाहरण के रूप में हम देख लेते हैं, ऐसी जो संसदीय लोकतंत्र की व्यवस्था भारत, ब्रिटेन आदि जैसे देशों में पाई जाती है। तो इसमें हमारा देखते हैं कि हम क्या चुनते हैं। हम देखो इसमें वैसे इसमें डिवाइडेशन करें तो अलग पार्ट हो सकते हैं दो, जैसे संघीय व्यवस्थापिका जो हमारे केंद्र में है और राज्य व्यवस्थापिका जो राज्य में। हम संघीय व्यवस्थापिका के बारे में आपको समझाएंगे थोड़ा इसमें उदाहरण के द्वारा। तो जो हमारे भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो क्या होते हैं, नियुक्त होते हैं, वो चुने नहीं जाते, वो क्या होते हैं, नियुक्त होते हैं, उनका चुनाव नहीं होता, उनको जनता नहीं चुनती, वो क्या करते हैं, नियुक्त होते हैं। यानी जनता क्या करती है, अपने प्रतिनिधि चुनती है, जिन्हें हम सांसद कहते हैं, है ना। इसके जो व्यवस्थापिका के भी तीन पार्ट है, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों से मिलकर, यानी इस व्यवस्थापिका को हम क्या कह सकते हैं, जो संघीय, इसके इसमें दो व्यवस्थापिका हमने देखी थी, एक संघीय व्यवस्था, तो संघीय व्यवस्थापिकाएं उसको ही हम दूसरे नाम से कह सकते हैं, तो उसको संसद कह सकते हैं, है ना। तो वैसे हम संघीय व्यवस्थापिका में ही देखेंगे तो इसमें विशेषकर जो लोकसभा होती है, जो लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनको क्या करती है, डायरेक्ट जनता चुनाव करती है, जिसे हम सांसद कहते हैं, उन्हें चुन करके जनता भेजती है। अब वो सांसद क्या करते हैं, इसमें से जिस दल को बहुमत मिलता है उस दल का नेता होता है, जो भी खुद भी क्या होता है, एक सांसद होता है, और वो उसे क्या करते हैं, उनके बाकी जो साथी हैं वो उन्हें अपना नेतृत्व करने के लिए उसका क्या करते हैं, चुनाव करते हैं। यानी जब राष्ट्रपति होता है तो वो क्या करता है, राष्ट्रपति उसी को ही प्रधानमंत्री नियुक्त करता है जो बहुमत दल का क्या होता है, नेता होता है, जो लोकसभा के अंदर बहुमत प्राप्त दल का क्या होता है, नेता होता है। तो इस तरीके से ऐसे समझना, संसदीय जो लोकतंत्र का जो मुखिया क्या कहलाता है, प्रधानमंत्री कहलाता है, और वो उसका क्या करता है, उसे जनता सीधे नहीं चुनती, उसे डायरेक्ट नहीं, बल्कि उससे तो क्या करती है जनता एक सांसद के रूप में, एक प्रतिनिधि के रूप में चुनाव करती है, और बाद में जो प्रतिनिधि होते हैं वो उनको क्या करते हैं, प्रधानमंत्री बनाते हैं। और वहाँ पर एक जो संवैधानिक मुखिया होता है, जैसे भारत में राष्ट्रपति कहलाता है, इंग्लैंड के अंदर क्या है, वहाँ का जो महारानी है तो वो होती है, तो वो इसको क्या करती है, नियुक्त करती है। तो ऐसी व्यवस्था तो संसदीय कहलाएगी, है ना। दूसरी, और इसमें क्या होते हैं, ये तीनों न्यायपालिका जरूर अलग है, लेकिन ये दोनों अंग क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। जबकि अध्यक्षतात्मक शासन प्रणाली में क्या होता है, ये तीनों व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका तीनों ही क्या होते हैं, अलग होते हैं। जो संविधान है, संविधान के द्वारा तीनों की कार्य और शक्तियों का क्या किया जाता है, बंटवारा किया जाता है, और तीनों स्वतंत्र रूप से क्या करते हैं, कार्य करते हैं। जैसे हम देखते हैं कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति जिम्मेदार व्यवस्था नहीं। दूसरा, जैसे हमने देखा इस संसदीय व्यवस्थापिका का जो या लोकतंत्र का मुख्य प्रधानमंत्री कहलाता है वास्तव में व्यवहारिक रूप से, तो वैसे अध्यक्षतात्मक शासन प्रणाली में व्यवहारिक रूप से जैसे अमेरिका का हम देखते हैं उदाहरण, तो वो राष्ट्रपति कहलाता है। तो राष्ट्रपति को वहाँ के जो जो जनता के प्रतिनिधि होते हैं वो नहीं चुनते। जनता का क्या होता है, डायरेक्ट वहाँ वोटिंग होती है। जैसे अभी अमेरिका के अंदर चुनाव हुए जिसमें जो बाइडेन जीते, तो इसमें क्या होता है कि जितनी वोटिंग प्राप्त होती उसके बाद हालांकि इलेक्टोरल कॉलेज भी वोट करते हैं, लेकिन वह एक और भी व्यवस्था है जिसके अनुसार अगर वो निश्चित मत उस राज्य के अंदर क्या मिल जाते हैं, कैंडिडेट को मिल जाते हैं, तो उस राज्य के जितने इलेक्टोरल कॉलेज जो होते हैं वो उसको क्या हो जाते हैं, राष्ट्रपति को ऑटोमेटिक मिल जाते हैं, है ना। तो यह ये ध्यान देना। और इसके अलावा वहाँ का जो जो राष्ट्रपति है वो इनके प्रति जिम्मेदार नहीं होगा, वहाँ की जो व्यवस्थापिका के प्रति जिम्मेदार नहीं होगा, और सारी जो कार्यपालिका उसका निर्वाचन अपने हिसाब से करेगा। जबकि यहाँ क्या होता है, संसदीय प्रणाली के अंदर जो कार्यपालिका वो संपूर्ण रूप से क्या होती है, व्यवस्थापिका के प्रति जिम्मेदार होती है। यही मुख्य दोनों के अंदर, इसी के आधार पर आपको इसको समझना है। अब देखेंगे आगे इसके कुछ और टॉपिक, है ना। तो लोकतांत्रिक राज्य और लोकतांत्रिक शासन जिनके बारे में हमने देख लिया, अर्थात संपूर्ण जो राजनीतिक लोकतंत्र की कुछ आधारभूत मान्यता, जो राजनीतिक लोकतंत्र हमने देखा उसकी कुछ मान्यता है, वो मान्यता क्या है? राजनीतिक लोकतंत्र उदारवादी संविधानवाद में क्या करता है, विश्वास करता है। हमने पहले देखा दो पक्ष को हमने समझ लिया था, एक तो व्यक्तिवादी, यानी प्रारंभ के अंदर लोकतंत्र क्या कहता, व्यक्तिवादी क्यों कहते थे, व्यक्ति के ऊपर ध्यान देता था, है ना, व्यक्ति की कैसे उन्नति होगी, कैसे व्यक्ति के क्या अधिकार हैं, है ना, तो सारी तरीके से घूम करके वो व्यक्ति के इर्द गिर्द ही घूमता था, है ना। जबकि उदारवादी लोकतंत्र अब व्यक्ति को केंद्र में नहीं मानता, इसके अलावा और भी पक्ष थे, उन पक्षों पर भी ध्यान देता था। तो वो क्या करता है, ये सबके सब संविधान, जो एक कानून और संविधान क्या होता है, किसी भी जो व्यवस्था होती है लोकतंत्र उसका एक संग्रह, उसके अनुसार कानून का संग्रह, जिसके अनुसार क्या करेगी, शासन संचालित किया जाएगा। अगला दूसरा है, ये प्रभु सत्ता का निवास किसमें मानता, जनता में मानता। बिल्कुल ये सही कि जो राजनीतिक लोकतंत्र है वो अंतिम शक्ति किससे प्राप्त करते हैं, जनता, यानी यह मुख्य जो प्रभु सत्ता है वो किसमें निवास करती है, जनता के अंदर निवास करती है। क्योंकि जनता हर पाँच साल बाद क्या करती है, अगर जो इसके प्रतिनिधि होते हैं वो जनता की इच्छा की अभिव्यक्ति नहीं करते या उसके अनुसार शासन नहीं चलाते, उनकी इच्छाओं की पूर्ति नहीं करते, तो जनता अगले पाँच साल में उसको क्या करती है, चुनावों में उसको हटाकर दूसरे प्रतिनिधि भी चुन सकती है। तो इसी कारण प्रभुसत्ता आखिर यानी जो उसको हटाने का अधिकार किसको, जनता को है, तो प्रभुसत्ता उसी के हाथ में होगी जिसको हटाने और बनाने का क्या था या चुनने का अधिकार होगा। अगला तीसरा पॉइंट हम देखेंगे, राजनीतिक लोकतंत्र। तो राजनीतिक लोकतंत्र का जो सैद्धांतिक पक्ष वो क्या है, वो है लोकतांत्रिक राज्य से है, है ना। तो सैद्धांतिक रूप से क्या है, लोकतांत्रिक राज्य से। इसका व्यवहारिक पक्ष कौन सा है, लोकतांत्रिक शासन। इन दोनों के बारे में हम पूर्व स्पष्ट कर चुके हैं, तो अब दोबारा इसका दोहराव नहीं करेंगे। अगला देखेंगे, जनता शासन यानी सरकार को क्या करती है, नियुक्त करती है और उस पर नियंत्रण रखती है, उसे हटा भी सकती है। इसलिए तो जनता प्रभुसत्ता जनता के अंदर है। जनता क्या करती है, जो सरकार होती है, जैसे केंद्र के अंदर देखते हैं जो प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जो सरकार बनती है उसको आखिर कौन करती है, जनता नियुक्त चुनकर किसको भेजती है, जनता भेजेगी और बाद में उनको क्या करेगी, वो अपने सदस्य उसको नियुक्त करेंगे। और वो तब तक अगर जनता के अंदर प्रति जिम्मेदार नहीं रहते, उनकी इच्छा अनुसार काम जनता क्या कर सकती है, उसको हटा सकती है। और विभिन्न माध्यम से जनता उन पर क्या रखती है, नियंत्रण रखती है, अपना कंट्रोल रखती है। और जनता चाहती है कि उससे उसके अनुसार नहीं चल रहे तो चुनाव होते हैं पाँच साल बाद, तो तब क्या कर सकती है जनता, उन्हें हटा सकती है, उसकी जगह दूसरे प्रतिनिधियों का भी चुनाव कर लेती है। हम देखते हैं कि चुनावों के अंदर क्या होता है, कभी जब एक विशेष पार्टी क्या हो जाती है, उसकी नीतियों से जनता खुश नहीं होती, तो वहाँ सरकार को जनता उसको हटा देती है और उसकी जगह दूसरी विचारधारा वाली पार्टी को क्या करती है, उसके प्रतिनिधि चुनकर भेजती है और वो शासन पर उसको क्या कर देती है, बिठा देती है, यानी नियुक्त कर देती है। अगला हम जो देखेंगे पांचवा पॉइंट, वो इसका वो क्या है, राजनीतिक लोकतंत्र वो क्या है, साध्य नहीं होता। साध्य मतलब क्या होता है, जो लक्ष्य होता है। तो रोज जो राजनीतिक लोकतंत्र वो कोई लक्ष्य खुद लक्ष्य नहीं होता, साध्य नहीं होता। साध्य का मतलब क्या है, जो लक्ष्य होता है तो ये खुद लक्ष्य नहीं होता, अपितु लोकतांत्रिक साधनों और मूल्यों की प्राप्ति का क्या होता, साधन होता। साधन क्या होता है, जिसके माध्यम से लक्ष्य को क्या किया जाता प्राप्त, यानी लक्ष्य की प्राप्ति का जो माध्यम होता है, माध्यम को क्या करते हैं, साधन। इन साधनों के माध्यम से ही, इन साधनों के द्वारा ही क्या साध्य को प्राप्त किया जाता। लोकतांत्रिक साध्य और मूल्य कैसे, जैसे स्वतंत्रता, समानता है, तो इस तरीके के जो मूल्य हैं वो आखिर क्या करेंगे, राजनीतिक लोकतंत्र उसको प्राप्त करने का एक क्या है, साधन है। जैसे आज जैसे कुछ वर्ग अपने को ये मानते हैं कि उन्हें बराबर की जो शासन के अंदर या लोकतांत्रिक या समानता आदि में उनको बराबर हिस्सेदारी नहीं मिली, तो वो क्या करते हैं, इस राजनीतिक लोकतंत्र द्वारा जैसे वर्तमान हम देखते हैं अधिक संगठन बनाते हैं, अलग-अलग जो विभिन्न समूह के रूप में वो क्या करते हैं, संगठित होते हैं और संगठित होकर के अपनी बात को क्या करते हैं, निश्चित करवाते हैं, है ना। तो वो क्या करते हैं, प्राप्ति का, जैसे अभी हमने देख लिया जो राजस्थान के अंदर चल रहा था गुर्जर आंदोलन, है ना। तो गुर्जर आंदोलन जो उसका जो लक्ष्य क्या था, है ना, उसका साध्य क्या था, आरक्षण की प्राप्ति थी। तो उसने क्या किया, राजनीतिक लोकतंत्र को साधन के रूप में प्रयोग किया, है ना। तो जनता के ऊपर हालांकि उसने आंदोलन का जो अरंगा रवैया अपनाया, लेकिन इसके माध्यम से और भी चुनावों के माध्यम से भी वो क्या करते हैं, दबाव डालते हैं। तो इससे भी क्या करते हैं, यानी अपने जो ऐसे प्रतिनिधि चुन करके जो भेजते हैं चुनावों के अंदर, जो क्या करते हैं, हमेशा इनकी बातों को, इनका जो साध्य यानी लक्ष्य उनकी प्राप्ति में सहयोग प्रदान करें।
तो इस तरीके से राजनीतिक लोकतंत्र क्या हुआ, साध्य नहीं है, बल्कि जो साधन है जिसके माध्यम से इनको क्या किया जाए, प्राप्त किया जाए। अगला हम देखेंगे सामाजिक लोकतंत्र, है ना। तो सामाजिक लोकतंत्र का मुख्य लक्ष्य क्या होता है, सामाजिक समता की भावना। जैसे राजनीतिक लोकतंत्र का मुख्य लक्ष्य जो क्या होता है, जो राजनीतिक समता होती है उसको प्राप्त करना होता है, जिसके अंदर सबके हिस्सेदारी मिले। और जो सामाजिक लोकतंत्र उसकी भी मुख्य के समाज के अंदर क्या है, सामाजिक रूप से सबको समानता हो, किसी के बाद साथ में भी भेदभाव नहीं हो। समाज के एक प्रकार के रूप में लोकतंत्र को सामाजिक लोकतंत्र कहा जाता है। सामाजिक लोकतंत्र का मुख्य लक्ष्य सामाजिक समता। संक्षेप में सामाजिक लोकतंत्र का अर्थ है समाज में क्या हो, नस्ल के आधार पर भेदभाव नहीं हो, है ना। जैसे अफ्रीका के अंदर चला था नेल्सन मंडेला ने इसके बाद, और अमेरिका के अंदर आज भी चल रहा है, और वर्तमान में ब्लैक लाइव मैटर चल रहा है। तो इस आधार पर क्या है, ऐसा नस्ल के आधार पर या रंग या वर्ण के आधार पर क्या हो, भेदभाव नहीं हो। काले या गोरे हैं तो इस आधार पर क्या हो, भेदभाव नहीं हो। इसके अलावा जाति, है ना, तो जैसे जाति प्रथा तो अपने अपने भारत की बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। हम तो सभी अलग अलग पहले अपनी अभिव्यक्ति जाति के माध्यम से करते हैं। तो सामाजिक लोकतंत्र वो होगा जो ऐसे किसी आधार पर, जाति के आधार पर किसी को कम शक्तियाँ या उसको स्वतंत्रताएं या उसको सुविधाएं प्रदान नहीं करेगा, यानी उनमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा कि कोई वो विशेष जाति का हो तो उससे अधिक सुविधाएं प्रदान की जाए या शासन में अधिक हिस्सेदारी दी जाए। इसके अलावा धर्म के आधार पर भी किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। भाषा के आधार पर, लिंग, है ना, स्त्री या पुरुष के आधार पर, है ना, धन के आधार पर, यानी कोई ज़्यादा पैसे वाला और कोई गरीब है तो इसके बाद अलावा ज़्यादा पैसे वाला तो उसको ज़्यादा अधिकार प्राप्त दिया जाए, उनको ज़्यादा स्वतंत्रता, ऐसा नहीं होगा। जन्म के आधार पर आदि के आधार पर व्यक्तियों के बीच में विभेद यानी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। और सभी व्यक्तियों को क्या करना चाहिए, समान समझा जाना चाहिए। वही क्या है, सामाजिक लोकतंत्र है। सामाजिक लोकतंत्र के अंदर सभी को समान समझा जाता है, चाहे उसकी जाति कुछ भी हो, उसका लिंग कुछ भी हो, उसकी भाषा कुछ भी हो, या उसका धर्म कुछ भी हो, उसका जन्म स्थान कुछ भी हो, उसका वर्ण कुछ भी हो, या उसका क्या है, नस्ल कुछ भी हो, उन सबको एक ही देश के अंदर रहने वाले या देश को राजनीतिक दृष्टि से हम राज्य कहेंगे, एक ही राज्य में रहने वाले सभी लोगों को समान रूप से उनकी उन्नति के साधन उपलब्ध होने चाहिए। एक व्यक्तित्व है हर्नसा। हर्नसा के अनुसार लोकतांत्रिक समाज वह है जिसमें समानता के विचार की प्रबलता हो, यानी उसमें सबको समानता क्या हो, किसी के साथ में भेदभाव नहीं हो, सबको समान रूप से अधिकार प्राप्त हो, अधिकार हो तो भी समान रूप से, कर्तव्य हो तो भी समान रूप से, है ना, तो उनकी प्रबलता हो, जिसमें समानता का सिद्धांत प्रचलित हो, है ना, सब किसी भेदभाव पर आधारित नहीं हो।
अगला देखेंगे सामाजिक जो लोकतंत्र की जो अवधारणा है मुख्य रूप से सामाजिक समानता के अधिकार पर क्या करती है, जोर देती है। और इसी कारण हम देखते हैं भारत के अंदर जो समानता, जो पहला हमारा अधिकार है वो समानता का ही अधिकार है, है ना। जो अनुच्छेद संख्या चौदह से जो अठारह तक है वो इसी पर जोर देता है। इसका सामान्य अर्थ यही है कि सभी व्यक्तियों को समाज में समान महत्व प्राप्त होना चाहिए, किसी व्यक्ति को अन्य किसी व्यक्ति से क्या होना चाहिए, सुख का साधन मात्र नहीं समझा। यह ध्यान देना, समान महत्व प्राप्त होना चाहिए, किसी भी व्यक्ति को अन्य किसी भी व्यक्ति के सुख का साधन मात्र नहीं समझना चाहिए। पहले ये होता था, जब राजतंत्र होता था तब राजतंत्र में क्या होता था, केवल जो कुलीन वर्ग होता था, जो शासन सत्ता से चिपका हुआ वर्ग, राजा और उसके परिवार के सदस्य या उसके जो वंशज हुआ करते थे, जिसमें हम कह सकते हैं राजा उसके परिवार के सदस्य, इसके अलावा जो जमींदार जैसे कुलीन वर्ग, तो उन्हें विशेष प्रकार के अधिकार प्राप्त थे, वो सारी सुख सुविधाओं का भोग करते थे। जबकि किसान है और ऐसे मजदूर हैं, उन लोगों से ये क्या करवाते थे, अपने जो सुख का साधन मानते थे, जिसमें अनेक लोगों को वो दास दासी या नौकर के रूप में रखते थे, जो उनके सुख के साधन के रूप में प्रयोग करते थे, उनसे अपने सारे काम करवाते थे। इसके अलावा उनसे बेगार भी करवा लेते, अपना जो भौतिक और शारीरिक दोनों ही सुख का वो साधन के रूप में उन लोगों को क्या करते थे, वो प्रयोग में करते थे। जबकि लोकतंत्र कहता है ऐसा नहीं, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे उसकी सामाजिक स्थिति कुछ भी हो या उसकी आर्थिक स्थिति कुछ भी हो, उनको क्या होंगे, समान रूप से उनको महत्व प्राप्त होगा, समान रूप से उनको क्या होगा, अधिकार प्राप्त होगा, समान रूप से उनको स्वतंत्रता प्राप्त होगी और आगे बढ़ने के भी क्या होंगे, समान अवसर उनके लिए उपलब्ध होंगे, किसी के साथ में भी भेदभाव नहीं होगा। व्यवहार में सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना के लिए दो बातें आवश्यक है। कौन सी दो बातें, इन बातों को हम समझेंगे। पहला, धर्म, जाति, नस्ल, भाषा, लिंग और धन आदि के आधार पर समाज में मौजूद मौजूद विशेषाधिकारों की व्यवस्था का क्या होना चाहिए, अंत किया जाए, है ना। अब देखते हैं हम प्रारंभ के अंदर जो क्रांतियां होती थी, क्यों एक रूस की क्रांति देख लेते हैं। सत्रह सौ नवासी के अंदर जो क्रांति हुई थी, उस क्रांति का क्या कारण था, उस क्रांति का कारण क्या था, जो कारण भी मुख्य यही था। क्या था, वहाँ के जो कुछ वर्ग थे, वहाँ के तीन वर्ग थे, जिन तीन वर्ग के अंदर जो तृतीय स्टेट जो था उसको क्या थे, प्रारंभिक स्टेट दो थे, जैसे कुलीन स्टेट थे, इसके अलावा पादरी स्टेट था और तीसरा जो सामान्य स्टेट था। तो सारा टैक्स वगैरह का भार तो सामान्य स्टेट पर था, और जबकि उसका सुविधा भोग कौन कर रहे थे, दोनों ही ऊपर वाले स्टेट कर रहे थे, जो न तो कोई कर दे रहे थे और जनता से बेगार और लेते थे, टैक्स भी जनता से वसूल करते थे, और भी बहुत सारे उनको विशेषाधिकार प्राप्त थे। ऐसा भारत में भी था, है ना। जब राजतंत्र था तो हमारे अंदर भी यहाँ भी ऐसा ही था। लोगों को क्या था, जो सामान्य जनता को कोई अधिकार प्राप्त नहीं थे, सारे विशेष अधिकार किसको थे, जमींदार वर्ग के जो लोग थे उनको थे, या राजाओं के परिवार उनको थे। तो इस तरीके से इस लोकतंत्र ये कहता है सामाजिक रूप से तभी स्थापना होगी सामाजिक लोकतंत्र की जब ऐसे किसी भी विशेषाधिकार किसी विशिष्ट वर्ग को नहीं प्राप्त हो, या विशिष्ट धर्म, जाति, नस्ल, भाषा, लिंग या धन का महत्व प्राप्त व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह को ऐसे प्राप्त नहीं हो, वो सभी समाजों को समान रूप से यानी प्रत्येक व्यक्ति को समान रूप से प्राप्त हो। दूसरा है, सभी व्यक्तियों को सामाजिक प्रगति के समान अवसर प्रदान किए जाने चाहिए। किसी व्यक्ति के साथ में भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए जो ऊपर वर्णित है वो अमुक धर्म, अमुक जाति, अमुक नस्ल, अमुक भाषा, अमुक लिंग या वो क्या है, धन से संपन्न व्यक्ति है तो उसको क्या होगी, प्रगति के रास्ते ज़्यादा होंगे। जो गरीब वर्ण के लोग होंगे उनके क्या होंगे, प्रगति के रास्ते कम होंगे। ऐसा नहीं, आज भी हम देखते हैं, इसीलिए जो प्रतियोगी परीक्षाएं आदि के माध्यम से सबको समान अवसर दिया जाता है, उसमें जो योग्य व्यक्ति होता है वो भी क्या होता है, आगे बढ़ता। तो यही लोकतंत्र की मुख्य खासियत है। अगला जो तीसरा देखेंगे वो है आर्थिक लोकतंत्र, है ना। तो देखो यहाँ भी ध्यान से समझ लेना चाहिए। तो आर्थिक लोकतंत्र का मतलब आप इतना समझ, जैसे सामाजिक लोकतंत्र का मतलब सामाजिक समानता स्थापना, आर्थिक लोकतंत्र का मतलब जो अमीर गरीब है उसका भेदभाव को नहीं रखना चाहिए, यानी जो अमीरी और गरीबी के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, इसको अलग रखते हुए यानी धन के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए और सभी व्यक्तियों को समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए। यही वही है। अर्थव्यवस्था के एक प्रकार के रूप में लोकतंत्र को आर्थिक लोकतंत्र भी कहा जाता है। वर्तमान सदी में आर्थिक लोकतंत्र का जो विचार है वो किसने दिया, मार्क्सवादियों और समाजवादियों ने प्रस्तुत किया था। तो हम देखते हैं कि शासन तंत्र के अंदर विभिन्न प्रकार के जो क्या करते हैं लोगों के साथ में भेदभाव, विशेषकर धन के आधार पर। तो इसमें दो व्यवस्थाएं हो जाती है, एक तो पूंजीपति वर्ग बन जाता है और बाकी जो सामान्य वर्ग रह जाता है। पूंजीवादी वर्ग जिसके पास क्या होता है, आर्थिक जो संसाधन होते हैं उनका संकेंद्रण होता है और इसी आधार पर वो क्या कर लेता है, शासन सत्ता को भी हथिया लेता है या शासन सत्ता को अपने कंट्रोल में रखता है और शासन सत्ता उन्हीं के अनुसार काम करती है। और जो बाकी जन सामान्य जिसमें मजदूर, किसान आदि जो भी है उनके साथ में क्या किया जाता है, अन्याय नहीं किया जाता। तो ये वो बातें थी जिनके बारे में इसमें दो चीज़ें देखो, मार्क्सवादी तो इसमें कार्ल मार्क्स और जो एंजल थे उन्होंने इसमें बारे में दी। उन्होंने कहा था कि जो कारखाने का जो मालिक होता है वो क्या करता, उतना उत्पादन में उसका योगदान नहीं करता, क्योंकि जो उत्पादन होता है वो वहाँ काम करने वाले मजदूरों के खून पसीने का होता है। तो इस कारण वो कहता है कि इस उससे निर्मित जो वस्तुएं होती हैं उन वस्तुओं पे जो लाभांश प्राप्त होता है उस लाभांश में मजदूरों का हिस्सा होना चाहिए। जबकि क्या करते वो सारा का सारा लाभांश ये पूंजीपति क्या करते थे, खुद हड़प लेते। तो इसी आधार पर ये कहते हैं कि शासन जो सत्ता होनी चाहिए वो किसके हाथ में होनी चाहिए, सर्वहारा वर्ग के हाथ में होनी चाहिए। क्योंकि शासन सत्ता जब पूंजीपति वर्ग के हाथ में होगी तो ये क्या करेंगे, मजदूर वर्ग का क्या करेंगे, शोषण करेंगे। तो आर्थिक लोकतंत्र तभी इस क्षेत्र में होगा जब क्या होगा, वो लोकतंत्र केवल क्या करेगा, धनी लोगों के यानी पूंजीपति लोगों के हित के लिए नहीं काम करेगा, वो सभी लोगों के हित के लिए काम करेगा। और जो आर्थिक रूप से जो लोगों के बीच में जो खाई पड़ी है उस खाई को क्या करेगा, पाटने का काम करेगा, यानी बीच की दूरियां बिठाएगा। और इसके लिए ऐसे काम करेगा जिसके अंदर जो दबा कुचला वर्ग है आर्थिक रूप से, उस वर्ग को ऊपर उठाने के लिए भी प्रयास करेगा। अगला समाजवादी क्या करते हैं, समाजवादियों ने भी इसका ये पूंजीवाद की थी, ये सभी दोनों ही इसका वर्ग किया, क्योंकि पूंजीवाद के अंदर एक व्यक्ति के अंदर या एक व्यक्तियों का जो समूह होता है उसके अंदर भी सारे उत्पादन के साधन का अधिकार होता है। तो इन्होंने भी कहा था उत्पादन के और जो आर्थिक जो साधन है उन पर किसी व्यक्ति का या किसी व्यक्तियों के समूह का अधिकार नहीं होना चाहिए। जैसे कोई कंपनी वगैरह बना करके कर लेते हैं, वर्तमान में हम देखते हैं जैसे भारत के उद्योगपति बड़े बड़े जैसे मुकेश अंबानी जैसे और भी, और अमेरिका के अंदर देखें तो ऐसी पूंजीवादी व्यवस्था जहाँ बड़े बड़े जो उद्योगपति है या जो धनी लोग होते हैं उनके पास ही अधिकतर आर्थिक संसाधनों का क्या है, संकेंद्रण है। तो ये कहते हैं वैसा नहीं होना चाहिए, इन जो जितना भी धन या है उस पर क्या होना चाहिए, सारे समाज का जो उत्पादन के साधन वगैरह है उन पर समाज का क्या होना चाहिए, नियंत्रण होना चाहिए। इसके लिए राज्य होना चाहिए और राज्य ऐसी व्यवस्था स्थापित करे कि सभी समाजों के लोगों के अंदर समान रूप से उत्पादन के साधनों का क्या हो, वितरण हो। तो उसके लिए ये क्या करता है, समाजवादी यानी अमीर और गरीब की जो खाई है वो खाई पाटी जाए। उन्नीस अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी में व्यक्तिवादियों ने भी आर्थिक क्षेत्र में लोकतंत्र की क्या करती थी, चर्चा। तो हमने प्रारंभ में पढ़ा था कि व्यक्तिवादी कौन थे, जो सिर्फ व्यक्ति के इर्द गिर्द बात करते थे, व्यक्ति का उत्थान कैसे हुआ, उनके कल्याण के लिए क्या किया जाए, है ना। तो जो व्यक्तियों के इर्द गिर्द ही हमेशा क्या करता था, अध्ययन करता था। जो मार्क्सवादी और समाजवादियों के आर्थिक लोकतंत्र सर्वथा भिन्न यानी उससे क्या अलग है और विपरीत यानी उसके उल्टा है, है ना, उससे क्या है उल्टा, यानी ये एक पर्टिकुलर किसी एक व्यक्ति के बारे में या उनके बारे में, जबकि ये सब के बारे में बात करता है। अगला देखेंगे नैतिक लोकतंत्र के बारे में। किसके बारे में हम देखेंगे, नैतिक लोकतंत्र।
तो कुछ विद्वानों ने लोकतंत्र को एक नैतिक व आध्यात्मिक जीवन दर्शन के रूप में क्या किया था, स्वीकार किया था। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इन्होंने कहा कि भाई लोकतंत्र की जो चीज़ें हैं वो क्या होती है, नैतिक रूप से होनी चाहिए श्रेष्ठ। कैसे होगी नैतिक रूप से, हम देखेंगे फ्रांसीसी क्रांति के समय यही नैतिक मूल्य हमारे सामने निकल करके आए थे, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, भाईचारा, तो यही क्या है, नैतिक है। तो इस तरीके से इसका उदाहरण क्या, लोकतंत्र कैसा होना चाहिए, नैतिक लोकतंत्र होना चाहिए। और आध्यात्मिक जीवन दर्शन के अंदर जब होना चाहिए, इसके रूप में क्या होना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए। आध्यात्मिक जीवन के दर्शन के अंदर क्या होता है, किसी व्यक्ति के साथ में कोई भेदभाव नहीं होता, कोई किसी की चीज हड़पने का प्रयास नहीं करता है। लोकतंत्र के प्रति इस नैतिक दृष्टिकोण को ही नैतिक लोकतंत्र कहा जाता है। नैतिक लोकतंत्र में समस्त लोकतांत्रिक दर्शन का क्या है, व्यवहारिक रूप है, जिसमें मानव मूल्यों को ही समाज व शासन का क्या किया जाता है, मूल आधार माना जाता है। और मानव मूल्य कौन से, मानव के मूल्य वही है, स्वतंत्रता है, समानता है, भाईचारा है, बंधुत्व है, उनको समान रूप से आगे बढ़ने का मौका मिले, तो यही चीजें हैं। एक दूसरे की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप नहीं करें, है ना, असमानता कोई उत्पन्न नहीं करे, तो ऐसा ही होता है। इस रूप में नैतिक जो लोकतंत्र की सर्वथा अभिव्यक्ति कब होती है, सत्रह सौ नवासी की जो फ्रांस की जो क्रांति की उदार लोकतांत्रिक जो क्रांति उसमें हुई थी, जिसमें स्वतंत्रता की बात रखी गई। क्रांति के यही मुख्य उद्देश्य थे और भारतीय संविधान में बाद में देखते यही उद्देश्य सम्मानित किए गए थे। समानता, सबको क्या हो, समानता हो, लोगों को क्या मिले, समान रूप से सबको स्वतंत्रता मिले, समानता मिले और लोगों के अंदर भाईचारे की बात हो, तो ऐसे नारे के रूप में हुई थी। और इन तीनों में भाईचारे यानी बंधुत्व का विशेष महत्व है। तो बंधुत्व होगा तभी दूसरी जो ये बातें इनकी क्या हो सकती है, प्राप्ति हो सकती है, क्योंकि इसके बगैर व्यक्तियों में समानता हो ही नहीं सकती और समानता नहीं होगी स्वतंत्रता भी नहीं पाई जा सकती, है ना भाई। जब तक क्या है, भाईचारा होगा, है ना, जब दोनों बीच में दुश्मनी होगी तो क्या होगा, कोई किसी की स्वतंत्रता मानेगा, वो उसकी स्वतंत्रता को हड़पना चाहेगा, इसके अलावा उसकी समानता को भी हड़पना चाहेगा। जब भाईचारा यानी बंधुत्व की भावना होगी तब क्या होगा, व्यक्ति क्या करेगा, उनमें समानता होगी और वो स्वतंत्रता भी उसके अंदर आएगी। तो ये था आज का हमारा लेक्चर, और नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे देखेंगे जो लोकतंत्र संबंधित जो सिद्धांत और दृष्टिकोण देखेंगे। और ये पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद। लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताओं के बारे में देखेंगे कि आखिर लोकतंत्र, जिसके बारे में हमने देखा, लोकतंत्र का अर्थ देखा और लोकतंत्र के जो विभिन्न प्रकार थे या विभिन्न रूप थे उन रूपों के बारे में अध्ययन किया था, चाहे वो राजनीतिक लोकतंत्र हो, चाहे आर्थिक हो, सामाजिक हो आदि, उन सभी लोकतंत्रों के बारे में हमने बात की थी। और अब हम बात करेंगे इसके अंदर लोकतंत्र की आखिर विशेषताएं क्या है, उन विशेषताओं के बारे में हम थोड़ा सा इसमें जानेंगे कि लोकतंत्र की क्या विशेषताएं हैं।
तो पहली विशेषता हम इसमें देखेंगे जनता का शासन है। जनता मतलब लोग, वही उनका शासन है। तो इसमें क्या होगा कि शासन की एक प्रणाली के रूप में लोकतंत्र संपूर्ण जनता का शासन होता है। या ध्यान रखना किसका है, संपूर्ण जनता का शासन है। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कि ये शासन किसी नस्ल का नहीं है, किसी भाषा वाले समूह, किसी नस्ल विशेष के लोगों का समूह नहीं है, किसी भाषा विशेष के लोगों का शासन नहीं है, किसी संस्कृति विशेष के लोगों का साधन नहीं है, किसी वर्ग विशेष के लोगों का ये साधन नहीं है, या किसी जाति या किसी धर्म विशेष का ये शासन नहीं है। ये उस राज्य के क्षेत्र में रहने वाली संपूर्ण जनता का क्या है, शासन है। चाहे वो जनता किसी भी भाषा, धर्म, नस्ल, संस्कृति या वर्ग विशेष से संबंधित हो, उन सभी का क्या है, लोकतंत्र एक शासन है। या जनता का अर्थ है संपूर्ण जन समूह व प्रत्येक व्यक्ति से है जो उस राज्य क्षेत्र के अंदर क्या करता है, निवास करता है, उस जनता का यहाँ पर बात की गई है। तो इस प्रकार ये शासन किसी विशेष नस्ल, भाषा, संस्कृति आदि से संबंधित वर्ग का शासन नहीं है। अब देखते हैं इसका दूसरा पॉइंट। ऐसा आता चार नंबर का क्वेश्चन आने की संभावना है, तो इसमें से पांच विशेषताएं आप इसमें से कम से कम चार विशेषताएं आप अच्छी तरीके से याद कर लें, क्योंकि उसमें चार विशेषताएं पूछी जाती हैं। दूसरी है ये जनता द्वारा निर्मित। पहला हमने क्या पढ़ा कि जनता का शासन है, अब जनता द्वारा निर्मित। दूसरा हो गया जनता द्वारा निर्मित, यानी इस शासन का निर्माण जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र का निर्माण किसने किया है? लोकतंत्र का निर्माण ही जनता करती है, क्योंकि लोक का मतलब क्या, जनता ही होता है। तो जनता इसका कैसे निर्माण करती है कि लोकतंत्र में सरकार का निर्माण जनता द्वारा किया जाता है। यानी जनता क्या करती है, जनता क्या करती है, चुनावों के समय जनता मतदान करती है, मतदान में भाग लेकर के क्या करती है, मतदान करती है, और मतदान के द्वारा वो योग्य प्रतिनिधियों का क्या करती है, चुनाव करती है। जनता क्या करती है, अपने जो प्रतिनिधि चुनती है, किसके माध्यम से चुनती है, चुनाव के माध्यम से मतदान करके चुनती है जनता प्रतिनिधि। और इस तरीके से जनता अपने प्रतिनिधि चुन करके उन प्रतिनिधियों को कहाँ भेजती है, संसद में भेजती है, या जो भी विधानसभा या जो भी विधायिका होती है उस विधायिका के अंदर भेजती है, और वे प्रतिनिधि मिलकर के क्या करते हैं, सरकार का निर्माण करते हैं। यानी हम ऐसे समझे जैसे यहाँ जनता है, अब जनता ने क्या कर दिया, जनता ने प्रतिनिधियों को चुन लिया। किसको चुन लिया, प्रतिनिधियों को चुन लिया। अब ये प्रतिनिधि मिलकर के क्या करेंगे, सरकार बनाएंगे। ये क्या बनाएंगे, सरकार बनाएंगे। तो आखिर सरकार हुई किसकी, सरकार हुई जनता की, क्योंकि प्रतिनिधि किसने चुने, जनता ने। अगर जनता चाहे तो उन प्रतिनिधियों को वापस भी क्या कर सकती है, अगले चुनाव में बदल सकती है, अगर वो जनता के प्रति क्या रहेंगे, जिम्मेदार नहीं रहेंगे। तो इस तरीके से हम इस शासन को क्या, इस शासन या इस सरकार को हम क्या कहेंगे, जनता द्वारा निर्मित सरकार कहेंगे। तो ये क्या हो गया, ये जनता का ही शासन हो गया, क्योंकि जनता स्वयं क्या करती है, इस शासन को चलाती है। वो डायरेक्ट भाग नहीं लेती, लेकिन उनके प्रतिनिधियों के माध्यम से सरकार क्या करती है, इस शासन को खुद चलाती है, खुद इसका निर्माण करती है। अगली जो विशेषता हम देखेंगे तीसरी इसकी, लोकतंत्र शासन का एक साधन है, साध्य नहीं। अब देखो साध्य और साधन का यह अर्थ समझना। साध्य का मतलब वो लक्ष्य जिसे आप क्या करना चाहते हो, प्राप्त करना चाहते हो, है ना। तो लोकतंत्र शासन का क्या है, एक साधन है, ये साध्य नहीं। मतलब साध्य को आप समझ लिया कि वो लक्ष्य जिसे आप प्राप्त करना चाहते हो, साधन, साधन उस लक्ष्य को प्राप्त करने का क्या है, माध्यम है। क्या है, माध्यम है। तो इसके बारे में यानी साधन किससे कहेंगे, जो साध्य को प्राप्त करने का जो माध्यम होता है उस माध्यम को हम क्या कहेंगे, साधन कहेंगे। तो लोकतंत्र में शासन को कभी भी साध्य नहीं माना जा सकता। ये ध्यान रखना कि लोकतंत्र में शासन को कभी भी साध्य यानी जो लक्ष्य, अंतिम लक्ष्य जो प्राप्त करना है वो लक्ष्य नहीं माना जाता। लक्ष्य तो क्या है, साध्य तो क्या है, लोकतंत्र है। अपितु साधन को एक क्या माना जाता है, शासन को क्या माना जाता है, एक साधन, वो माध्यम है जो लोकतंत्र को क्या करेगा, चलाने का एक क्या है, माध्यम है। कौन, शासन। तो शासन एक क्या होगा, साधन होगा। वास्तव में लोकतंत्र में शासन निम्नलिखित साध्यों, वो साध्य कौन से, लोकतांत्रिक साध्य हैं। तो उस उन लोकतांत्रिक जो साध्य है उनको प्राप्त करने के लिए किसका निर्माण किया जाता है, शासन का निर्माण किया जाता है। तो शासन क्या हो गया, एक साधन है, यानी क्या है, एक माध्यम है। क्या माध्यम है, क्या प्राप्त करने का माध्यम है, लोकतांत्रिक साध्य प्राप्त करने का माध्यम है। निम्नलिखित साध्यों की प्राप्ति का लोकतांत्रिक साध्य कौन से, जिससे व्यक्ति की स्वतंत्रता है, उसके गौरव की रक्षा है, सबको समान रूप से न्याय प्राप्त हो, सभी के साथ समानता का व्यवहार हो और सबको शासन, नौकरियों आदि में समान अवसर प्राप्त हो। तो ये क्या है, ये लोकतंत्र के क्या माने जाएंगे, साधन माने जाएंगे, है ना। सॉरी, अपने लोकतांत्रिक क्या है, साध्य हैं, और जिनको प्राप्त किससे किया जाएगा, इस शासन के द्वारा किया जाएगा। जिस शासन का निर्माण क्या किसके द्वारा किया जाएगा, जनता द्वारा। यही हमने दूसरे पॉइंट में देखा था कि जनता द्वारा निर्मित साधन। तो जनता जो शासन का निर्माण करती है वो किस लिए करती है, वो अपने लोकतांत्रिक साध्यों में जिसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता, गौरव की रक्षा, सबके लिए समान स्तर का जो न्याय है आदि इनकी प्राप्ति का। इसलिए सार्व इसके अलावा सार्वजनिक हित में सार्वजनिक हित है, सार्वजनिक कल्याण है, इनके संबंधित कार्य के लिए ही जनता क्या करती है, शासन का निर्माण करती है। अगला हम चौथा पॉइंट देखेंगे।
चौथा हमारा पॉइंट है वो है जनता के प्रति उत्तरदायी शासन। यानी लोकतंत्र क्या है? जनता के प्रति उत्तरदायी है। उत्तरदायी का मतलब जिम्मेदार है, क्या है? रिस्पॉन्सिबल है, यानी उसकी जिम्मेदारी जनता के प्रति। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं वो जनता के प्रति क्या है? लोकतंत्र जिम्मेदार है। अगर वो जनता के प्रति यानी जिम्मेदारी का अपना निर्वहन नहीं करता है तो जनता उस शासन को क्या कर सकती है? बदल सकती है। यही लोकतंत्र है। आगे देखेंगे, लोकतंत्र में शासन प्रणाली लोक प्रभुत्व, लोक मतलब जनता का प्रभुत्व है, यानी यहाँ प्रभु कौन है? प्रभु स्वामी कौन है? यहाँ पर जनता है मालिक। जनता चाहे तो स्वामी क्या सकता है? अगर जैसे एक नौकर है, नौकर सही तरीके से काम नहीं करता तो उसका मालिक उसको क्या करता है? बदल देता है। वैसे ही लोकतंत्र की जो मालिक कौन है, स्वामी कौन है? जनता है। अगर वो शासन उसके कहे अनुसार शासन नहीं चलाती है, वो शासन प्रणाली जनता की इच्छा के अनुसार काम नहीं करती है, तो जनता उसे क्या कर सकती है? बदल सकती है। यही सिद्धांत है लोक प्रभुत्व का सिद्धांत। जैसे कि हम देखते हैं कि अपने राजस्थान की बात है, क्योंकि यहाँ की जनता संतुष्ट नहीं रहती तो हर पाँच साल में सरकार को क्या कर देती, बदल देती है। कभी कांग्रेस को लाती, कभी भाजपा को लाती है। तो इस तरीके से जनता के प्रति जो जिम्मेदारी होती है वो जिम्मेदारी शासन क्या करता, पूरी नहीं कर पाता। इस कारण अगले चुनावों में जनता उसको क्या कर देती है, बदल देती है। वैसे ही केंद्र स्तर पर हमने देखा कि जनता की जिम्मेदारी जब पूर्ण नहीं हो रही थी तो जनता ने जो मिलीजुली एक सरकारें थी वो सरकारें क्या करती थी, समय में सक्षम नहीं थी, तो सरकार ने फिर जो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में क्या कर दिया, एक सक्षम सरकार बना दी। तो ये सारी इसमें प्रभुत्व किसके पास होता है? जनता के पास। अगर अब ये सरकार जैसे काम नहीं करेगी, जनता की इच्छाओं पर खरी नहीं उतरेगी, जनता के प्रति जिम्मेदारियों को पूरा नहीं करेगी, तो क्या करेगी जनता? इस सरकार को भी बदल सकती है और किसी और जो सरकार है उसको बना सकती। तो यही है जनता के प्रति जिम्मेदारी होती है इस लोकतंत्र के अंदर। लोकतंत्र में शासन अपने कार्यों के लिए जनता के प्रति क्या होते हैं? उत्तरदायी यानी जिम्मेदार होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, यानी इनकी जवाबदेही होती है जनता के प्रति। इसका अर्थ है कि यदि सरकार व्यक्ति की स्वतंत्रता छीनती है, है ना, सरकार व्यक्ति की स्वतंत्रता छीनेगी तो और जनमत का सम्मान नहीं करेगी, यानी जिस इच्छा जनमत की इच्छा का सम्मान नहीं करेगी उसके उलट कानून बनाएगी, उसकी स्वतंत्रता यानी उसके अधिकारों पर हनन करेगी, उस पर चोट करेगी, सार्वजनिक हित के क्या करेगी, काम नहीं करेगी, तो ऐसी सरकार को जनता क्या करती है, जनता उसे बदल देती है। हम देखते हैं कि पिछली बार के अंदर सरकार ने ऐसा ही एक कानून लेकर आई थी, जिस कानून के अंदर क्या, जिसको काला कानून कहा गया, क्योंकि सरकार जनता का क्या करना चाहती थी, मुंह बंद करना चाहती थी, जिसमें सरकारी कर्मचारियों को क्या करना चाहती थी, बोलने का मौका नहीं देना चाहती थी। तो ऐसी स्थिति में जनता के बीच में बहुत गलत मैसेज गया और जनता ने उसको बदल दिया।
क्योंकि वो सरकार क्या करती थी, जनमत का सम्मान नहीं करती थी। जनता ने उसको चुना, जनता ने उसके अधिकार दिए और उसने क्या छीननी प्रारंभ कर दी, जनता की स्वतंत्रता छीननी प्रारंभ कर दी। जनता की बोलने की स्वतंत्रता, उसकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वो किसी सोशल मीडिया के या किसी प्लेटफॉर्म पर वो किसी गवर्नमेंट जो कर्मचारी था उसके खिलाफ कुछ लिख नहीं सकती, उसके खिलाफ कोई बोल नहीं सकती, अगर ऐसा करता तो उसको सजा होती। तो ये क्या होती है, जनता के अंदर जो संविधान के अंदर जो स्वतंत्रता मिली, इस स्वतंत्रता को सरकार छीन रही थी। जनता बड़ी गुस्सा हो गई क्योंकि सरकार ने जनमत का सम्मान नहीं किया और उनके सार्वजनिक हित के काम नहीं किए। तभी जनता क्या होती है, सरकार से खुश नहीं होती, उस शासन से खुश नहीं होती और उस शासन या सरकार को क्या कर देती, जनता बदल देती है चुनावों के माध्यम से, यानी उसको क्या कर देती, फिर विपक्ष में बैठा देती है। कभी कभी तो उसकी जमानत भी क्या कर देती, जनता जब्त कर देती है। तो इस तरीके से जनता उस सरकार को, उस शासन को क्या करती है, सबक सिखाती है। पांचवा बिंदु देखेंगे, लोकतंत्र की विशेषताएं कौन सी। पांचवा बिंदु है लोकतंत्र विकासशील शासन है। क्या है, विकासशील है, हमेशा वो उसका विकास हुआ है, समय के अनुसार क्या होता है, बदलाव होता है। यानी लोकतंत्र हमेशा ऐसा नहीं है कि कोई मील का पत्थर नहीं है या कोई पत्थर की लकीर नहीं है जो जैसा है वैसा ही चलता रहेगा। लोकतंत्र के अंदर समय के अनुसार उसमें क्या होते रहते, बदलाव होते रहते, समय के अनुकूल, परिस्थितियों के अनुकूल, जनता के अंदर हित के लिए उसमें क्या किए जाते रहते हैं, उसमें बदलाव किए जाते हैं। तो आधुनिक काल के अंदर लोकतांत्रिक शासन प्रणाली विकास की कई सारी अवस्थाओं के अंदर गुजरी है, उन्हीं अवस्थाओं के बारे में देखेंगे। और जैसा वर्तमान में हम लोकतंत्र देखते हैं वैसा प्रारंभ के अंदर लोकतंत्र नहीं था। प्रारंभ में ये क्या था, लोकतंत्र व्यक्तिवादी लोकतंत्र था। कैसा लोकतंत्र था, व्यक्तिवादी लोकतंत्र था। सब कुछ ये व्यक्ति से संबंधित बातें ही करता था, है ना। व्यक्ति की जो राजनीतिक स्वतंत्रता है, उसकी समानता है, आर्थिक स्वतंत्रता है, उसके अधिकार हैं, यानी सब कुछ उसका केंद्र बिंदु क्या होता था, इसमें व्यक्ति होता था। व्यक्ति के इर्द गिर्द ही बातें की जाती थी, इसके अलावा कोई बात नहीं की जाती थी। और बाद में ये क्या हो गया, उदारवादी लोकतंत्र के अंदर बदल गया था, जिसमें सभी पक्षों का क्या किया जाता था, ध्यान रखा जाता था और सभी पक्षों के बारे में चिंतन किया जाता था और उनको दृष्टिगत रखते हुए ही लोकतंत्र कार्य करता था, किसी व्यक्ति एक पक्ष को नहीं देखता था। और वर्तमान के अंदर ये क्या हो गया, लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा से संबंधित हो गया। अब इस लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है कि जनता के लिए लोक, लोक यानी जनता के लिए कल्याण के लिए कार्य करें, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, या चाहे आर्थिक क्षेत्र में हो, है ना, किसी भी क्षेत्र में वो क्या करेगी, जनता के लोक के कल्याण के लिए क्या करेगी, कार्य करेगी। तो इस तरीके से धीरे धीरे लोकतंत्र विकास हुआ है। लोकतंत्र का क्या हुआ, विकास। तो इसलिए विकासशील शासन व्यक्तिवादी लोकतंत्र से ये उदारवादी लोकतंत्र बन गया, और उदारवादी लोकतंत्र से अब कैसा बन गया ये लोक कल्याणकारी लोकतंत्र, या कह सकते हैं इसकी जो धारणा क्या होगी, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना हो गया इस लोकतंत्र का उद्देश्य, जो जनता का क्या करे, अधिक से अधिक हितवर्धन करे। तो इस विकास का परिणाम ये हुआ कि जहां प्रारंभ में लोकतंत्र ने व्यक्ति की राजनीतिक स्वतंत्रता और समानता तथा संवैधानिक शासन, यानी जो विधि या जिसे कानून कह सकते हैं, विधि के शासन पर ही क्या दिया था, बल दिया था। वो तो प्रारंभिक था जब हमने व्यक्तिवादी में देखा, वहां अब ये सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में क्या करता है, समानता पर बल देता। यही तो उसके अधिक से अधिक कल्याण की बात है। और वो कहता है कि सभी के सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में भी लोगों को क्या की जाए, समानता प्रदान की जाए, सबको क्या किया जाए, न्याय प्रदान किया जाए। तो इस सिद्धांत को स्वीकार करने लगा और इसी से अब क्या हो गया, ये लोकतंत्र जो क्या हो गया, लोकतंत्र कैसा, लोक कल्याणकारी राज्य में बदल गया। कैसा बदल गया, लोक कल्याणकारी शासन के अंदर ये बदल गया। तो इस तरीके से लोक कल्याणकारी जो राज्य की धारणा है वो उभर कर सामने आई। क्यों आई? क्योंकि अब जब लोकतंत्र को ये लगने लगा कि जनता की अभिव्यक्ति क्या, जनता की अभिव्यक्ति है कि उसे सामाजिक समानता प्रदान की जाए, सबको समान रूप से सामाजिक अधिकार प्रदान किया जाए, आर्थिक क्षेत्र में भी सबको उत्कृष्ट साधन उपलब्ध करवाए जाए, तो इन सभी बातों को लेकर के ही अधिक से अधिक कल्याण के काम की जाने लगी। और वर्तमान में भी सरकार क्या करती है, ऐसी आर्थिक योजनाएं बनाती है ताकि लोगों के अंदर क्या हो, आर्थिक समानता उत्पन्न हो, जो आय का अमीरी गरीबी का जो अंतर है उसको मिटाएं, और जो सामाजिक रूप से भी पहले उनके साथ भेदभाव होते थे उन भेदभावों को भी दूर करने का ये काम करती है। तो इस प्रकार लोकतंत्र के विकास ने उसके मूल्यात्मक स्तर में क्या होती है, वृद्धि होती है। अब देखेंगे नेक्स्ट। तो ये तो थी आपकी इसकी पांच विशेषताएं, फिर थोड़ा सा इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो आधुनिक विश्व में प्रतिनिधि प्रजातंत्र के क्या होते हैं, दो प्रमुख रूप होते हैं। हालांकि इसके बारे में मैंने पूर्व में बात कर दी है, जो लोकतंत्र के हमने विभिन्न रूप देखे थे उस रूप में इनके बारे में मैंने विस्तृत रूप से क्या कर दी है, बात कर दी, फिर भी थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये दो प्रतिनिधि प्रजातंत्र के दो रूप कौन से, एक तो संसदात्मक शासन है और एक अध्यक्षतात्मक शासन। हालांकि पूर्व में मैंने बता दिया, फिर भी आपको इसके बारे में हम बता देते हैं कि आखिर संसदात्मक शासन क्या है और अध्यक्षतात्मक शासन क्या है।
तो देखो, संस्थात्मक शासन प्रणाली के अंदर क्या होता है, कार्यपालिका है जो अपनी लोकतांत्रिक वैधता किससे प्राप्त करती है, विधायिका से प्राप्त करती है, और वो विधायिका के प्रति क्या होती है, उत्तरदायी होती है, यानी उसके प्रति जिम्मेदार होती है। यानी हम ऐसा कह सकते हैं दूसरे प्रकार में कि जो संसदात्मक शासन है या संसदीय प्रणाली है, इसमें कार्यपालिका और विधायिका दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, परस्पर संबंधित होते हैं। और इस प्रणाली में राज्य का मुख्य राष्ट्रपति और सरकार का मुख्य प्रधानमंत्री दोनों अलग-अलग व्यक्ति होते हैं। और जो राज्य का मुख्य राष्ट्रपति तो नाम मात्र का मुख्य होता है, और जबकि वास्तविक मुखिया तो कौन होता है या वास्तविक कार्यपालिका तो कौन होती है, प्रधानमंत्री या उसका मंत्रिमंडल होता है। जैसे अपने उदाहरण के लिए, प्रथम के लिए उदाहरण के लिए अपने ब्रिटेन की शासन प्रणाली है, अपने भारत की शासन प्रणाली है, जिसमें क्या होता है, हमारा प्रधानमंत्री जो देश की शासन व्यवस्था का सर्वोच्च प्रधान होता है, और जो राष्ट्रपति हमारा क्या होता है, जो संवैधानिक प्रधान होता है, यानी संविधान के अनुसार राष्ट्र का सर्वोच्च प्रधान तो राष्ट्रपति होता है, लेकिन जो देश के शासन की बागडोर है वो किसके हाथ में होती है, वो हमारे प्रधानमंत्री के हाथों में होती है। तो ये तो थी आपकी कैसी संसदीय शासन प्रणाली। दूसरी हम प्रणाली की बात करेंगे, वो प्रणाली अध्यक्षात्मक शासन क्या होता है या अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली क्या है, तो इससे ठीक थोड़ी सी अलग है। तो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में क्या होता है, इसमें राज्य का प्रमुख जो जिससे राष्ट्राध्यक्ष कहते हैं या राष्ट्रपति कहते हैं, वो क्या होता है, सरकार यानी कार्यपालिका का भी अध्यक्ष होता है, जबकि ऐसा हमने देखा संस्थात्मक नहीं होता। इसके अलावा अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के अंदर कार्यपालिका अपनी जो लोकतांत्रिक वैधता के लिए विधायिका पर निर्भर नहीं रहती, जबकि संस्थात्मक क्या होता है, विधायिका पर निर्भर रहती है। इस प्रणाली में राष्ट्रपति क्या होता है, वास्तविक कार्यपालिका का प्रमुख होता है। इसके अलावा क्या होता है, अध्यक्षात्मक अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में कार्यपालिका और जो विधायिका एक दूसरे से यानी परस्पर एक दूसरे से संबंधित नहीं होते, एक दूसरे से अलग होते हैं। और इस प्रणाली में राज्य का मुखिया और सरकार का मुखिया दोनों एक ही व्यक्ति होते हैं, जबकि संस्थात्मक क्या होता है, राज्य का मुखिया और सरकार का मुखिया क्या होते हैं, अलग अलग व्यक्ति। तो कभी थोड़ा बताया मैंने डिटेल से, कभी विस्तृत कोई पूछ लिया कि संस्थात्मक शासन और अध्यक्षात्मक शासन में क्या अंतर है, तो उसको भी इसके माध्यम से आप क्या कर सकते हो, समझ सकते हो। तो दूसरी अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का उदाहरण कौन सा, संयुक्त राज्य अमेरिका। अभी चुनाव हुए, आप देखते हो वहां का राष्ट्रपति ही क्या है, उसका राज्य का भी मुखिया है और वहां की सरकार का मुखिया है, जिससे सीधे वहां की जनता क्या करती है, चुनाव करती है। दो तरीके से होता है, जिसमें एक तो पॉपुलर वोट होते हैं जो जनता से मिलते हैं, और दूसरा वहां के इलेक्टोरल कॉलेज जिनका निर्वाचन जनता करती है उनके मत के द्वारा। और जो जो संस्थात्मक शासन प्रणाली में जैसे प्रधानमंत्री वास्तविक मुख्य होता है, तो उसका चुनाव कौन करती है, जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों में से ही उसे चुना जाता है। तो ये काफी कुछ परिवर्तन है, इनके बारे में आप ध्यान रखना।
जबकि स्विट्जरलैंड ऐसा देश है जिसमें संघीय स्तर पर संसदात्मक और अध्यक्षात्मक दोनों शासन प्रणालियों को क्या अपनाया गया है, मिश्रित रूप है। और विश्व में अगर कहीं प्रत्यक्ष शासन का भी अगर कहीं उदाहरण है तो वो किसमें मिलता है, इस स्विट्जरलैंड में ही मिलता है। हालांकि वहाँ के सिर्फ पांच कैंटनों में ही पाया जाता है, लेकिन फिर भी जो प्रत्यक्ष जो शासन है उसका लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का रूप है वो यहाँ पर पाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।